ये थेचिक हम the basic घी में निट्टी को तोड़के दूबो धिये में यहां की ल選़ टी भाने में यहां के लिट्टी बहुत बढ़िया लगती है सबसे अची लगती है मुझे तो हैं हों जैंसित्पुर से हैं तो यहां पर कितने बड़े सीगड़ी में यहां पर लिती से की जा रही है आलू का चोखा है तो यहां पर आके देखिए और आपको बताते हैं इसका स्वाद तो यहां पर आके देखिए स्वाद में पूरव में इसमें ऐसा क्या खास है शहां में यहां तक इनका स्वाद में काफीध्य में है तो यह ऊठेश काम आप आपका ब् guerra है निस में ऊब Aww इना सब्सक्राभ ए किया श्चल्ब्लै ८े करणी वीड निया इस टॉल जो है वो कब से है दो जातीन से लगता है इस तोल अच्छा और पीखे सथ की जादा उसकी स्टॉपिंग की क्वांटिटी देख लेजिए और यह घी है अच्छा अच्छा देशी घी है तो यह रेखे किस तरह से लिट्टी तोड़के डाले दिखाए थोड़ा कैसे जाले चुंफा से तोड़के डालते हैं वाव और इसके साथ पिक्या क्या सार्व करते हैं इसमें आलू के चोखा है तो यह इसका जो टाइमिंग वह क्या बताया थे प्यांच्छे तो सबसे ज्यादा फिर कब आती है साथ बज़े गए और अगर यहां कोई आना चाहेगा तो इसका लोकेशन क्या होगा बसंट टॉकिज के सामने ब्लू डाइमन के सामने तो यह दिखे गाइस यहां पे कितने बड़े सिगडी में यहां पे लिटी से की जा रही है और लिटी साइज भी काफी सही लग रहा है तो भाइया यह कितना सथ्टू होगा यह टोटल टीन किलो सथ्टी लेश के अभी खताम होगा ऐसा-इसा-ईसा चार टीकिज कितना सथ्टू बेश लेते हैं सथू काष पान्दरा सथ्ष्टू किलो बहुत ज्यादा मतलब इनका जो लिट्टी है उसका स्वाध आप इनकी बातों से ही लगा सकते हो कि कितना टेस्टी होता है यहां पे इतने फास्ट लिट्टी भरी जारी है और सत्तु पूरा ठूस ठूस के डाला जा रहा है तो भाईया आप यह सब्सक्राइब का कम से है कित पर रहे हैं देखिये कितनी सारी भरती इनोंने क्या पर तो यह देखे गाइस यहां पे इनके काउंटर में कुछ जीब से कार्ट रखे रहे हैं तो चलिए पूस्ते भाईया से बताईये कार्ट की सीज़ के रखे हैं यह से लाल लेट वाला घ्याला का टोकन है इसमें आप एक पिस इंगल गी अलोला में जई यह सब्सक्राइब जाते हैं तो इनके लिए वाँ बहुत पढ़कार बड़ आपको इसमें नम्मम भी किया हुआ है तो इस में फुर्टिटू-47 था वनमन के सबस्तार यह मोल्में पहले हैं आपने तरमल में अपने देखा हूआट पू केलिए तो अच्छा है यह जए लगते हैं यहाख कैसी लगते यहां की जपने की तो इसकी प्राइज में डिया ब्राइज मोद्रेश शॉश्ताइम क्या ती हैं प्राइज वह है कि सब थी अड़ यहां पर वंदिया तो पॉलिटी तो भी बश्ट है तो यह देखे गाई यहां पर लगाई जा रही है नेरी प्लेट लिट्टी की और यह देखे किस तरह से एकदम देशी घी में लिट्टी को तोड़ के डूबो दिये हैं और यह गया आलू का चोका इसमें क्या-क्या मिक्स करते हैं भीया इसमें अच्छा अच्छा और यह गई इनकी हरी चर्ट तो जोस्ट है वर लूप गाई आगे यह हमारी जम सेथपूर की पेमस सुरेंदर केवर्ट लिट्टी चोखा तो चलिए खाते हैं और इसे बताते हैं आपका स्वाद कैसा है तो यह देखिए पुरे लिट्टी को वीच से हाफ हाफ करके इसे घी में डुपो दिया है और यह देखिए सत्तू तो पुरा गीला हो चुका है घी से अच्छा है मैंने बहुत जगह की खाई है लेकिन यहां पर जो भी की क्वालिटी है काफी अच्छी है बाकि नॉर्मल जो सत्तू की लिट्टी का टेस्ट होता है वही टेस्ट है एकदम आथेंटिक टेस्ट आपको मिलेगा और इनकी जो चटनी है उसमें काफी सारी हरी मिर जो मुझे बहुत पीखा लग रहा है और यह जो इसमें हरी चटनी डाली हुए है बहुत अच्छी लग रही है तो ओवर और इसका जो टेस्ट है काफी ऑसम है और काफी हेल्दी है और प्राइस की इसकी बात की जाए तो काफी रिचनेबल लिट्टी है मतलब इतनी भी घी आपको दो पीस लिट्टी इतने बड़े-बड़े साइस की आपको मिल जाती है चालीस रुपाय में वह भी घी में डूबोई हुई और भीना घी वाली लिट्टी आपको मिल जाती है थर्टी रूपीज में तो ओवर रॉल बढ़िया है इंजॉय कर सकते हो आप साम में इन थाली में ताता बड़ बाइब